अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगें तो इस लाज सब्सक्राइब की बटन को दबा दें और साथ ही इस बैल के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहें बिसमिल्ला रख्मानी रहीम अस्सलाम अलेकुम आज मैं आप लोगों के लिए एक्सरसाइस 3.4 का कोईस्टन नमबर टू का नाइंध पार्ट सॉल्फ करूंगे तर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सवाल है आपके पास रैशनलाइज डिनॉमिनेटर ऑफ दॉ फॉलिंग ठीक है यह आपके पास नाइंध पार्ट है इसका कोईस्टन नीचे कॉपी करने के बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे मल्टिप्लाइंड डिवाइट डिनॉमिनेटर बाद दीक है ठीक है नियूमरेटर और डिनॉमिनेटर आपसे मल्टिप्लाई हो जाएंगे तो नियूमरेटर जब बंस से आप मल्टिप्लाई करेंगे ये वाला ठीक है तो आपके पास जो है वो दुबारा से यही रिजल्ट आ जाएगा और यहाँ पर आप जो है वो फॉर्मूला अप्लाई करते वे से A स्कॉर माइनस B स्कॉर फॉर्म में लिखेंगे A आपका रूट 17 है और B आपके पास जो है वो 4 है स्कॉर से रूट कैंसल हो जाएगा तो आपके पास आजाएगा सिम्पल 17 माइनस 4 फोर्दा 16 प्लस माइनस माइनस 17 में से आप 16 को माइनस करेंगे तो आपके पास आजाएगा 1 और डिनॉमिनेटर में आपके पास अगर 1 हो तो आप जो है वो नियूम्रेटर को इस तरीके से भी लिख सकतें and this is your required answer ठीक है आप इस चीज़ को जो हो निगलेट कर सकतें 1 को अगर डिनॉमिनेटर में है तो ठीक है तो यह आपका जो हो answer हो जाएगा next है आपके पास 10th part ठीक है बिलकुल 9 जैसा ही है यह सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर जो हो sign का difference है ठीक है यहाँ पर आपके पास जो प्लस का साइन था जबकि यहाँ पर आपके पास जो हो माइनस का साइन root 17 प्लस 4 से आप multiply भी कर देंगे and root 17 प्लस 4 से आप divide भी कर देंगे again यहाँ पर देखिए यह 1 से multiply होगा तो आपके पास आजाएगा root 17 प्लस 4 और यह आपस में क्या हो जाएगे multiply जब आप करेंगे तो इस तरीके से आप इसको formula form में लिखेंगे जो के है a square minus b square a आपके पास है root 17 and b आपके पास है 4 square से आप root को cancel करेंगे तो आपके पास आजाएगा 17 minus 4 for the 16 यहाँ आजाएगा आपके पास plus का 4 and बीचे आजाएगा आपके पास plus minus minus 17 minus 16 1 again आप देख सकते हैं यहाँ पर denominator में आपके पास जो है वो 1 है तो आप इसे निग्लैक करते वे answer को इस तरीके से लिख सकते हैं ठीक है यह आपका जो है वो 10th part का answer है नेक्स्ट है आपके पास question no.3 ठीक है question no.3 है आपके पास यहाँ पर first part आपको दिया वे x is equal to 8 minus 3 root 7 find x plus 1 upon x का whole square ठीक है यह चीज़ आपने यहाँ पर find करनी है तो देखें जब कभी भी इस तरीके कि आपके पास जो हो सवाल होंगे तो आपने से किस तरीके से शुरू करना है क्योंके देखें सवाल में आपके पास जो है वो एक given value भी नजर आ रही है और आपको यहाँ पर required value भी है जो चीज़ आपने यहाँ पर find करनी है ठीक है तो आप इसको इसको इसी तरीके से लिखिएगा सबसे पहले आप given की heading लगाएंगे यहाँ पर given है आपको यहाँ पर x की value जो के है 8-3 root 7 ठीक है इसी तरीके से आपके पास जो है वो required में आ जाएगा x plus 1 upon x का whole square ठीक है तो यहाँ पर आपके पास जो हो सवाल को आप और से रहिएगा आपके पास जो हो यहाँ पर 2 terms दीव है ठीक है पहली है आपके पास x और दूसरा है आपके पास 1 upon x तो अगर आप सवाल को और से देखें तो यहाँ पर आपको x की जो हो given value दीवी है ठीक है x की value जो हो given है यहाँ पर जबके 1 upon x जो हो आपके पास नहीं है तो सबसे पहले आपने जो है वो इस चीज़ को generate करना है then आपने जो है वो इसको solve करना है ठीक है तो सबसे पहले देखिए हम यहाँ पे क्या कर सकते है taking x is equal to 8 minus 3 root 7 जब x आपके पास जो है वो 8 minus 3 root 7 है so 1 upon x आपके पास क्या होगा यह चीज़ आप देखें खुद से यहाँ पे बना रहे हैं ठीक है क्योंके 1 upon x की कोई value आपको यहाँ पे नहीं दी वी तो आपने क्या करना है इस चीज़ को आप खुद से बनाएंगे इस x की मदद से इस x की दी गई value की मदद से आप यहाँ पे इसको इस तरीके से 1 upon x फॉर्म में लिखेंगे अब आप देखिए और से देखिएगा यहाँ पे कि denominator में आपके पास जो है वो root value है ठीक है यह radical sign आपको denominator में नजार आ रहा होगा तो जब भी आपके पास इस तरीके से denominator में radical sign होगा तो आपने जो हो उसको सबसे पहले rationalize करना होगा ठीक है तो आप यहाँ पे क्या करेंगे इसको multiply and divide by conjugate करेंगे ठीक है देखें यहाँ पर हम यह चीज़ क्यों कर रहे हैं क्योंकि आपने जो है वो 1 upon x यहाँ पर खुद से generate कर लिया बट यहाँ पर आपके पास जो हो denominator में root मौझूद था इसलिए आपने क्या करना है इसको यहाँ से इस चीज़ को जो हो remove करना है या आप दूसरे लफ़ों में कह सकते हैं कि denominator को जो हो आपने free of radical sign करना है तो इसलिए आपने जो हो इसको rationalize करना होगा आपको यहाँ पर तो जब आप इसको rationalize किस तरीके से करेंगे बिल्कुर इसी तरीके से multiply and divide by conjugate ठीक है इस तरीके से यहाँ पर आपके पास जो हो negative sign था तो यहाँ पर क्या हो जाएगा positive sign आप यह देखें बन से multiply होगा तो यह हो जाएगा 8 प्लस 3 root 7 और यहाँ पर क्या चीज़ हो जाएगी a square minus b square का structure आप बना लेंगे a आपके पास 8 है जबके b आपके पास जो है वो 3 root 7 है ठीक है numerator आप जो है वो as it is नीचे copy कर लेंगे और denominator यह क्या हो जाएगा 8 is the 64 बीच में आ जाएगा आपके पास minus का sign और यह क्या हो जाएगा देखें 3 3s are 9 और square और root आपस में cancel हो जाएगे तो इस तरीके से लिखेंगे आप multiply by 7 करके ठीक है यह पूरे bracket के उपर square था तो आप इसे इस तरीके से लिखेंगे सबसे पहले 3 को जो हो आप square कर लेंगे उसके बाद जब रूट 7 के उपर square आपको नजर जो आ रहा है यहाँ पे तो square से root आप cancel करके इस तरीके से multiply by 7 करके लिखेंगे मजीद थोड़ा साथ को यहीं पर मैं solve कर लेती हूँ 64-7963 ठीक है प्लस माइनस माइनस 64 में साथ 63 को माइनस करेंगे तो आपके पास जो है वो denominator में आ जाएगा 1 तो उसको यहाँ पे लिख देते हैं 1 upon x अब आपके पास क्या आ गया 8 प्लस 3 root 7 divided by 1 ठीक है और मजीद करके आप इसे किस तरीके से लिख सकते हैं 1 upon x आपके पास आ गया 8 प्लस 3 root 7 ठीक है तो देखें एक value x की जो आपको यहाँ पे given थी 8 माइनस 3 root 7 एक value इसी की मदद से आपने निकाल ली यहाँ पे 1 upon x जो के है 8 प्लस 3 root 7 ठीक है अब आप सवाल की तरफ आएंगे जो के आपको main यहाँ पे सवाल की requirement है जो के है x प्लस 1 upon x का whole square ठीक है अब इस whole square के लिए भी आपको सबसे पहले x प्लस 1 upon x का result पता होना चाहिए जब आपके पास जो हो x प्लस 1 upon x का result होगा तब ही आप इसका whole square find कर सकते हैं ठीक है तो देखिए यहाँ पे यह दो results आपके पास आगए एक यह x है आपके पास 8 माइनस 3 root 7 ठीक है देखिए यहाँ तर यह चीज फाइंड करने करने मैं लिखा now x plus 1 upon x is equal to x की जगा क्या आगए आपके पास 8 बीच में आएगा sorry 8 माइनस 3 root 7 इस x की जगा आगए 8 माइनस 3 root 7 बीच में आएगा आपके पास plus का sign जो कि आप इस तरीके से prominent कर देंगे यहाँ पर उसके बाद है 1 upon x ठीक है तो 1 upon x की जो भी value होगी वो आप इस तरीके से bracket में लिखिएगा ठीक है यहाँ पर two terms है इसलिए हमने जो है उसको bracket में लिखा है अब देखिए यह as it is आगिया आपके पास अब यह plus का sign जो पूरे bracket से multiply हो जाएगा तो यह हो जाएगा plus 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 8 and plus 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 3 root 7 थोड़ा से simplify कर लेते हैं देखिए यहाँ पर है आपके पास minus का 3 root 7 और यह है आपके पास plus का 3 root 7 तो दोनों आपस में cancel हो जाएंगे ठीक है same जो है वो आपके पास terms है negative sorry opposite sign के साथ ठीक है same results है opposite sign के साथ इसलिए यह आपस में cancel हो जाएंगे और यहाँ पर है आपके पास plus का 8 and यह है आपके पास plus का 8 plus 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 8 and 8 आपके पास हो जाएंगे 16 तो देखिए यह आपके पास जो है वो एक value आ गई ठीक है x plus 1 upon x की जो कि है आपके पास 16 अब मजीद आप जाएंगे यहाँ पर से किस करीके से solve करेंगे ठीक है यहाँ पर आपके पास जाएंगे x plus 1 upon x आगे 16 देखिए अब मजीद जो हो आपने यहाँ पर क्या चीज़ फाइंड करनी है x plus 1 upon x का whole square ठीक है तो आपने क्या करना है इस चीज़ का जो हो square कर देना है ठीक है यहाँ आप यहाँ पर इस तरीके से एक line को add करने ठीक है squaring the above result on both side जैसे ही आपने यहाँ पर x plus 1 upon x को find कर लिया तो अब आप क्या करेंगे इस result को जो आपने यहाँ पर find किया है इस result को आप जो हो squaring on both side कर देंगे ठीक है तो अब आप देख सकते हैं जो सवाल की आपके पास main requirement थी x plus 1 upon x का whole square तो देखें यह इस तरीके से आजाएगा आपके पास ठीक है 16 के ओपर square means 16 को आप जो टू टाइम्स multiply करेंगे तो जब आप 16 को टू टाइम्स multiply करेंगे तो आपके पास result आजाएगा 256 ठीक है सवाल की requirement आपके पास यह थी यहाँ पर आपको जो हो किसी किसम का formula apply करने की जरूवत नहीं है जो कि आप देख सकते हैंगे यहाँ पर आपको बंतवा नजर भी आ रहा होगा a plus b का whole square ठीक है बट यहाँ पर हमें जो हो सवाल को मजीद extend नहीं करना सवाल की requirement थी आपके पास x plus 1 upon x का whole square की value आपने यहाँ पर find करनी थी जो कि आपने कर दी and this is your required answer ठीक है जो भी आपके पास result आ रहा है आपने क्या करना है देखिए अगर यहाँ पर cube होता तो हम cubing on both side कर देते ठीक है बट यहाँ पर आपको जो हो सवाल की requirement squaring की थी तो इसलिए हम नहीं यहाँ पर लिखा squaring the above result on both side तो इस तरीके से जो उसको पूरा bracket बना के मैंने square कर दिया और इस value को भी square कर दिया और इसको जो simple इसका square find किया और इस तरीके से आप जो easily अपना answer find कर सकते ठीक है तो चलिए यहीं पर मैं अपनी वीडियो को end करना चाहूंगी इसी उमीद के साथ कि जो भी मैंने आपको explain किया बहुत अच्छे सा आपकी समझ में आ गया होगा अगर वीडियो अच्छे लेगे तो like and share जरूर कीजिएगा और अगर अभी तक आप लोगोंने जयो चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दीजेगा मिलते हैं फिर आप लोगोंसे अगली वीडियो में तब तक के लिए लिए लाह आपेस